भगवान गौतम बुद्ध के उपदेश अनुभव के आग में तपकर सामने आए हैं, इसलिए गौतम बुद्ध के उपदेश किसी खजाने से कम नहीं। गौतम बुद्ध के विचार आज भी बेहद प्रासंगिक हैं। वे हमें इस संसार में राह दिखाते हैं। कहते हैं कि बुद्ध से ज़्यादा कोई नहीं बोला और यह भी कहते हैं कि बुद्ध से ज़्यादा मौन भी कोई नहीं रहा। बुद्ध के चेहरे पर जो ध्यान का, मौन का तेज है वह सबको आकर्षित भी करता है, हमें प्रश्नांकित भी करता है। कहते हैं कि बुद्ध अपनी संपूर्ण आयु में जितना बोले उतना संग्रह भी नहीं हो सका, उसे लिखा भी नहीं जा सका। जहाँ जहाँ बोलना ज़रूरी था बुद्ध वहाँ वहाँ बोले, जहाँ बोलना ज़रूरी नहीं था बुद्ध वहाँ मौन रहे। ईश्वर है या नहीं इस विषय पर भी बुद्ध चुप रहे, क्योंकि बुद्ध जानते थे कि ऐसे प्रश्नों का उत्तर देना आवश्यक है या नहीं। और सच में अगर इस प्रश्न का उत्तर बुद्ध दे भी देते तो क्या सच में उसे समझने के पात्र लोग उस अनुभूति तक पहुंच पाते? यह भी बहुत बड़ा सवाल है जिस पर आज भी चिंतन किया जा रहा है। सवाल पूछे जाते हैं कि आखिरकार बुद्ध ने ईश्वर के बारे में या वह है या नहीं इस बारे में क्यों नहीं बोला। बुद्ध ने खुद को नास्तिक समझने का खतरा भी मोल लिया, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि बुद्ध से बड़ा कोई आस्तिक भी दिखाई नहीं देता। दुनिया में बहुत से धर्म के संस्थापक हुए हैं, लेकिन बुद्ध जैसा दूसरा कोई नहीं। बुद्ध सीधा विचारों और तर्कों को अपने उपदेशों में शामिल करते हैं। दुनिया में बहुत से लोग बोले हैं, अनेकों ने मनुष्य के रोगों का निदान भी किया है, लेकिन बुद्ध जैसा मनुष्य का मनोनिदान शायद ही किसी ने किया हो। यही कारण है कि बुद्ध के धम्म का केंद्र ही मनुष्य है और नैतिकता उसका आधार है। बुद्ध के विचारों से जो भी प्रतीत होता है उसे यह साफ जाहिर होता है कि बुद्ध बहुत बड़े मनोविज्ञानी थे, इंसानी मन के जानकार थे। बुद्ध जानते थे कि किस समय व्यक्ति कैसा व्यवहार करता है और कर सकता है। बुद्ध जैसी चोट शायद ही किसी ने की है, लेकिन ऐसी चोट जिससे कोई घायल भी ना हो और समस्या का निदान भी हो। बड़े सुंदर ढंग से बुद्ध ने बातें कही, बड़े गहरे प्रतीक अर्थों में बुद्ध ने उपदेश दिए, लेकिन उपदेश ऐसे कि एक बार जिसने सुना वह फिर कभी नहीं भटका, फिर उसने दूसरी राह ही नहीं तलाशी। वह बुद्ध का हो गया और बुद्ध उसके हो गए। यही कारण है कि बुद्ध का धम्म जहाँ जहाँ गया बुद्ध वहाँ वहाँ के हो गए। बुद्ध को अपना धम्म या विचार किसी पर थोपने की ज़रूरत नहीं पड़ी। न बुद्ध ने कभी युद्ध की बात की, फिर भी बुद्ध सभी दिशाओं में गए। जहाँ गए, जहाँ जहाँ बुद्ध के पदचिन्ह पड़े वह धरती बुद्ध की हो गई, वे लोग बुद्ध के हो गए।
चीन और जापान से लेकर थाईलैंड, कोरिया और न जाने दुनिया के किन किन देशों तक बुद्ध भारत से निकलकर पहुँचे। उनके विचार पहुँचे, उनके तर्क पहुँचे, उनके उपदेश पहुँचे। कोई हमला नहीं किया गया, ना गोली दागी गई, ना तोप चलाई गई, एक बूंद भी खून की नहीं बही और सब जीत लिए गए। यही बुद्ध के विचारों की ताकत थी। आज हम बुद्ध के उन्हीं में से कुछ विचारों को, उपदेशों को जानेंगे, समझेंगे कि आखिर बुद्ध ने ऐसी कौन सी गहरी बात कही जिससे हजारों साल बाद भी बुद्ध के विचार जस के तस प्रासंगिक है। सदियां बीती, देश दुनिया बदली, लेकिन बुद्ध के विचार जस के तस है। यह लाइट ऑफ एशिया आज भी पूरी दुनिया को स्वयं प्रकाशित होने का मार्ग दिखा रहा है। तो देखते हैं बुद्ध के कुछ महान विचार जिन्हें भगवान गौतम बुद्ध की प्रमुख शिक्षाएं भी कहा जाता है। बुद्ध कहते हैं कि यदि आप वास्तव में ही अपने आप से प्रेम करते हैं तो आप कभी भी दूसरों को दुख नहीं पहुंचा सकते। बुद्ध कहते हैं अपना रास्ता स्वयं बनाएं। हम अकेले पैदा होते हैं और अकेले मृत्यु को प्राप्त होते हैं, इसलिए हमारे अलावा कोई और हमारी किस्मत का फैसला नहीं कर सकता। बुद्ध कहते हैं स्वास्थ्य सबसे बड़ा उपहार है, संतोष सबसे बड़ा धन है और वफादारी सबसे बड़ा संबंध है। बुद्ध कहते हैं अच्छी चीज़ों के बारे में सोचें, हम वही बनते हैं जो हम सोचते हैं, इसलिए सकारात्मक बातें सोचें और खुश रहें। बुद्ध कहते हैं आकाश में पूरब और पश्चिम का कोई भेद नहीं है। लोग अपने मन से भेदभाव को जन्म देते हैं और फिर विश्वास करते हैं कि यह सच है। बुद्ध कहते हैं आपको क्रोधित होने के लिए दंड नहीं दिया जाएगा, बल्कि आपका क्रोध खुद आपको दंड देगा। बुद्ध कहते हैं इंसान के अंदर ही शांति का वास होता है, उसे बाहर तलाशने की ज़रूरत नहीं। शांति आपके भीतर से आती है। बुद्ध कहते हैं एक जलते हुए दीपक से हजारों दीपक रोशन किए जा सकते हैं, फिर भी उस दीपक की रोशनी कम नहीं होती। उसी तरह खुशियाँ बांटने से बढ़ती है, कम नहीं होती। बुद्ध कहते हैं क्रोधित रहना जलते हुए कोयले को किसी दूसरे व्यक्ति पर फेंकने की इच्छा से पकड़े रहने के समान है। यह सबसे पहले आपको ही जलाता है। बुद्ध कहते हैं दूसरों के सामने कुछ भी साबित करने से पहले यह ज़रूरी है कि हम खुद को साबित करें। हर इंसान की प्रतिस्पर्धा पहले खुद से होती है, बाद में दूसरों से। बुद्ध कहते हैं खुशी हमारे दिमाग में है, खुशी पैसे से खरीदी नहीं जा सकती, ना वो चीज़ों में है, बल्कि इस बात में है कि हम कैसा महसूस करते हैं। वास्तव में खुशी हमारे मस्तिष्क में है। बुद्ध कहते हैं घृणा से घृणा कभी खत्म नहीं हो सकती। घृणा को केवल प्रेम द्वारा ही समाप्त किया जा सकता है। यह शाश्वत सत्य है। बुद्ध कहते हैं तीन चीज़ों को लंबी अवधि तक छुपाया नहीं जा सकता, सूर्य, चंद्रमा और सत्य। बुद्ध कहते हैं भूतकाल में मत उलझो, भविष्य में सपनों में मत खो जाओ, वर्तमान पर ध्यान दो, यही खुश रहने का रास्ता है।
बुद्ध कहते हैं हजारों लड़ाइयाँ जीतने से बेहतर है आप खुद को जीत ले, फिर वो जीत आपकी अपनी होगी जिसे कोई आपसे नहीं छीन सकता। बुद्ध कहते हैं हर अनुभव कुछ न कुछ सिखाता है। हर अनुभव महत्वपूर्ण है क्योंकि हम अपनी गलतियों से ही सीखते हैं। बुद्ध कहते हैं हर इंसान को यह अधिकार है कि वह अपनी दुनिया की खोज स्वयं करे। बुद्ध कहते हैं हर दिन की अहमियत को समझे। इंसान हर दिन एक नया जन्म लेता है, एक नए मकसद को पूरा करने के लिए है। तो यह थे बुद्ध के कुछ महत्वपूर्ण विचार जिन्हें बुद्ध ने अपने उपदेशों में कहा था, अपने विचारों में कहा था, अपने मार्गदर्शन में कहा था। यही विचार आज भी दुनिया को राह दिखाते हैं, भटके हुए को मार्ग दिखाते हैं और स्वयं प्रकाशित होने के बारे में भी कहते हैं।